हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अर्पित और आपका स्वागत है लॉर्ड्स ऑफ लिटरेचर पर। दोस्तों, आज हम इंग्लिश के जिस one of the finest Indian writer के बारे में बात करेंगे, उनका नाम है भवानी भट्टाचार्य। तो आइए चलिए शुरू करते हैं। भवानी भट्टाचार्य का जन्म टेंथ नवंबर 1906 को भागलपुर में हुआ था। 1927 में उन्होंने पटना यूनिवर्सिटी से englishliterature में अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया और अगले साल 1928 में वो आगे की पढ़ाई करने के लिए इंग्लैंड चले गए। भट्टाचार्य ने मास्टर्स और doctoral degree university of London से कंप्लीट की। अपनी पढ़ाई पूरी करके भट्टाचार्य कलकत्ता वापस लौट आए और यहाँ पर उन्होंने शादी भी कर ली। कुछ साल बाद उन्होंने डिप्लोमेटिक सर्विस ज्वाइन की और वॉशिंगटन की इंडियन एम्बेसी में काम करने लगे। अपनी सर्विस कंप्लीट करने के बाद उन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ हवाई में विजिटिंग फैकल्टी का ऑफर एक्सेप्ट कर लिया। कुछ साल बाद उन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ वॉशिंगटन ज्वाइन कर ली और यूनाइटेड स्टेट्स में सेटल हो गए। रविन्द्रनाथ टैगोर ने भट्टाचार्य को बंगाली के बजाय इंग्लिश में लिखने के लिए एनकरेज किया और 1930 में भट्टाचार्य ने टैगोर की बुक सोनार तारी को द गोल्डन बोट नाम से इंग्लिश में ट्रांसलेट किया। 1947 में उनकी novel so many hunger publish हुई। 1952 में पब्लिश हुई म्यूजिक फॉर मोहिनी उनकी one of the most acclaimed novel मानी जाती है। 1966 में पब्लिश शैडो फ्रॉम लद्दाख के लिए उन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड से सम्मानित किया गया। भवानी भट्टाचार्य की नॉवेल्स में रियलिज्म और सोशल पर्पस हमेशा मौजूद होता है। शायद यही वजह है कि उनकी बुक्स 28 लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट की जा चुकी हैं। 1972 में भवानी परमानेंटली यूएस में सेटल हो गए और यहीं पर हार्ट अटैक से 1988 में उनकी डेथ हो गई। तो दोस्तों, ये थे भवानी भट्टाचार्य। अगर आप किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और ये वीडियो आपको कैसा लगा ये बताना हरगिज़ मत भूलिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.